अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस फ्लैट के अंदर आपने सीटिंग और सेटिंग किस प्रकार से करनी चाहिए। सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको एंट्रेंस के बारे में बताया, एंट्रेंस का वास्तु दोष कैसे दूर किया जाए। आपने एक तो दहलीज लगानी है, एक गेट के ऊपर क्रीम कलर या येलो कलर का पेंट करना है। अब इसके बाद बात करते हैं हम लॉबी की। लॉबी में आपने अपने यहाँ पर डाइनिंग टेबल कहाँ लगानी है। डाइनिंग टेबल आप अपनी यहाँ पर डाइनिंग टेबल लगाएं और फ्रिज भी आपने लॉबी में रखना है तो फ्रिज आप अपना यहाँ पर north west के भाग में यहाँ पर आप अपना फ्रिज रख सकते हैं। इसी के साथ जो आपकी अपनी किचन है, किचन के अंदर आपने गैस बर्नर कहाँ रखना चाहिए। बर्नर आपने अपना southeast में यहाँ पर आपने अपना बर्नर लगाना चाहिए। और आपने अपने यहाँ पर जो सिंक लगाना है, सिंक आपका north west के भाग में यहाँ पर आपका अपना सिंक आना चाहिए। आपने अपने यहाँ पर ओवन रखना है, मिक्सी रखनी है, वो सब आपकी अपनी south west में west वॉल पर यहाँ आ जाएंगी। यहाँ पर गृहिणी का मुख खाना बनाते समय southeast की ओर होना चाहिए। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आपकी जो किचन है, किचन का फर्श का लेवल अंदर के यानी लॉबी के फर्श के लेवल के बराबर होना चाहिए। किसी भी कीमत पर आपके यहाँ फर्श का लेवल नीचा नहीं होना चाहिए। यदि यहाँ पर फर्श का लेवल आपका नीचा होगा तो कहीं ना कहीं जो घर के मेल मेंबर है उनके स्वास्थ्य को लेकर भी दिक्कत आएगी और उनके व्यापार में भी दिक्कत आएगी। इसलिए आपने यहाँ का फर्श का लेवल लॉबी के फर्श के लेवल के बराबर रखना है। और किचन के अंदर जो कलर स्कीम आनी चाहिए वो वाइट कलर और ग्रे कलर की ही कलर स्कीम आनी चाहिए। ये इस फ्लैट के लिए हमेशा अच्छा रहेगा। अब मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ की बालकनी के लिए। north west की बालकनी आपकी बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर इस दरवाजे को आप रूटीन में ओपन करते हैं, यहाँ से एयर क्रॉसिंग होती है और साथ में जो खिड़की आपकी north west के भाग में लगी हुई है, इस खिड़की को भी रूटीन में खोलते हैं तो आपके घर के अंदर हमेशा ही पॉजिटिव एनर्जी का दबाव बना रहेगा और हर व्यक्ति आप लोगों की सहायता करने के लिए तैयार रहेगा। क्या करने से? north west की खिड़कियाँ और दरवाज़ा ओपन करने से। अब मैं आपको बताना चाहूँगा north के बेडरूम के बारे में कि इस रूम के अंदर सेटिंग कैसे करनी चाहिए। इस रूम के अंदर जो अलमीरा दिखाई गई है वो अलमीरा north west के भाग में यहाँ पर दिखाई गई है, वार्डरोब यहाँ पर दिखाई गई है और इसमें जो विंडो दिखाई गई है वो विंडो आपकी यहाँ पर इस पार्ट में दिखाई गई है। मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप भी इस विंडो को ज़रूर खोलें। यदि आपने इस रूम के अंदर पॉजिटिव एनर्जी बढ़ानी है तो आपने इस विंडो को हर रोज़ रूटीन में खोलना चाहिए। इस रूम के अंदर आपने बेड कहाँ पर लगाना है? बेड आप यहाँ पर South-West के भाग में लगाएं। आपके सोते समय सिर South-West की ओर होगा और पैर आपके north east की ओर होने चाहिए। सामने की दीवार पर आप यहाँ पर भी टीवी लगा सकते हैं। मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि आप इस रूम को गेस्ट रूम बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा। बच्चों के लिए रूम बनाना है तो बच्चों के लिए रूम आप east में बना सकते हैं। यहाँ पर भी इस रूम के अंदर भी southeast वॉल पर वार्डरोब दिखाई गई है और इसी के साथ में यहाँ पर एक विंडो दिखाई गई है। यहाँ की भी विंडो आपने रूटीन में ओपन करनी है। यहाँ पर जो बेड लगाना है वो बेड आपने South-West वॉल पर लगाना है और इसमें भी सोते समय आपके पैर north east की ओर होने चाहिए। और यहाँ पर जो टीवी लगाना है वो टीवी आपका अपना बेड के ठीक सामने आ जाएगा। एक बात का ध्यान रखना है, किसी भी कीमत पर north east वॉल पर यहाँ पर आपने अलमीरा नहीं बनानी है और ना ही कोई अलमीरा यानी गोदरेज की जो अलमीरा वो रखनी है। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। यदि आपने अपने यहाँ पर अलमीरा रखी हुई है तो मेरा अपना ये मानना है कि जो व्यक्ति इस रूम में रहता है वो हमेशा ही डिस्टर्ब रहेगा। आपने इस रूम से अलमीरा को ज़रूर हटाना है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा टॉयलेट के बारे में। जो ये टॉयलेट बनी हुई है, इस टॉयलेट की एंट्रेंस तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर इस दिशा में टॉयलेट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपका अपना जो फ्लैट है, फ्लैट के अंदर आपके यहाँ दो ही टॉयलेट बनी हुई है, एक north east के भाग में, एक south southeast के भाग में। तो आपने क्या करना है, जो north east की टॉयलेट है, इस टॉयलेट के अंदर डब्ल्यूसी का यानी कमोड का इस्तेमाल नहीं करना है। इस टॉयलेट का इस्तेमाल आप सिर्फ नहाने के लिए करेंगे तो ये Vastushastra के अनुसार बिल्कुल सही रहेगा। लेकिन यहाँ पर आपने मलमूत्र त्याग नहीं करना है, किसी भी कीमत पर यहाँ पर मलमूत्र त्याग नहीं करना है। आपने इस टॉयलेट को हमेशा ही साफ रखना है, नीट एंड क्लीन रखना है। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा southeast के भाग में यहाँ पर आपने अपनी सिटिंग जोन कैसे करनी है। यहाँ पर आप अपना एल शेप में सोफ़ा लगा सकते हैं। यहाँ पर आपकी अपनी टेबल आ जाएगी।
आपने अपने यहाँ पर मंदिर लगाना है तो मंदिर आप अपना यहाँ पर north east के भाग में यहाँ पर आप अपना मंदिर लगा सकते हैं। जब आप southeast के भाग में अपने सोफ़े लगाएं तो सोफ़ों का जो कलर होना चाहिए वो पीच कलर होना चाहिए या पिंक कलर होना चाहिए या रेडिश ब्राउन कलर होना चाहिए। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। यदि आपके यहाँ पर सोफ़े ग्रे कलर के हैं या ब्लैक कलर के हैं या ब्लू कलर के हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ health इश्यूज़ हमेशा बने रहेंगे, स्वास्थ्य से संबंधित दिक्कत हमेशा आपके यहाँ आती रहेगी। अब बात करते हैं बालकनी की। बालकनी southeast के भाग में दिखाई गई है। ये बालकनी आपकी बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखना है इस हिस्से में यदि आप पानी का काम करते हैं तो भी आपके यहाँ health इश्यूज़ बने रहेंगे, पैसे आने के साधन भी कम होंगे और कहीं ना कहीं आपके घर के अंदर भी और आपके अपने व्यापार में भी झगड़े बने रहेंगे। किसके कारण? southeast के भाग में पानी गिरने के कारण। यदि आप यहाँ पर वॉशिंग मशीन लगाते हैं तो मैं कहना चाहूँगा कि आप इस वॉशिंग मशीन को यहाँ से हटाकर north west के भाग में इस हिस्से में आप यहाँ पर भी अपनी वॉशिंग मशीन लगा सकते हैं और यहाँ पर भी आप अपनी वॉशिंग मशीन लगा सकते हैं। इस हिस्से में आप अपने कपड़े धोएं और आपको अपने कपड़े सुखाने हैं तो आप यहाँ पर southeast की बालकनी में अपने कपड़ों को सुखा सकते हैं और north west की बालकनी में भी आप अपने कपड़े सुखा सकते हैं। अब बात करते हैं आ, south के बेडरूम के बारे में। south के बेडरूम की जो एंट्रेंस है वो बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये बेडरूम घर के ओनर का होना चाहिए। Vastu Shastra के अनुसार और मेरे अपने अनुभव के अनुसार जो व्यक्ति इस रूम में सोएगा उस व्यक्ति के काम एक एक करके बनते चले जाएंगे। एक तो बेड आपने sothwest वॉल पर लगाना है, सोते समय आपके पैर north east की ओर होने चाहिए। यहाँ पर आपने जो अलमीरा लगानी है वो अलमीरा आप अपनी यहाँ पर लगाएं, वार्डरोब यहाँ पर लगाएं। आपने अपने यहाँ पर कैश रखना है तो कैश आपने इस वार्डरोब के अंदर रखना है। इस वार्डरोब में रखा हुआ पैसा हमेशा ही आपका प्लस होगा। आपने टीवी लगाना है तो टीवी आपका बेड के ठीक सामने टीवी आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपके यहाँ जो विंडो southeast के भाग में यहाँ लगी हुई है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने इस विंडो को रूटीन में ओपन ज़रूर करना है। आप इस विंडो को ओपन करेंगे तो आपके रूम के अंदर पॉजिटिव एनर्जी प्लस हो जाएगी। इस रूम के अंदर जो कलर स्कीम होनी चाहिए वो रेड कलर या मैरून कलर या पीच कलर या पिंक कलर ही होनी चाहिए। इसी के साथ में जो आपका अपना टॉयलेट बना हुआ है, यानी इस रूम के साथ जो अटैच टॉयलेट बना हुआ है वो south southeast के भाग में बना हुआ है। ये टॉयलेट भी आपका Vastu Shastra के अनुसार बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपके यहाँ और कोई ऑप्शन नहीं है, आपको इस टॉयलेट का तो इस्तेमाल करना ही होगा। मैं ये चाहूँगा कि यदि पॉसिबल हो तो यहाँ पर जो आपका कमोड है वो sothwest में यहाँ पर लगा होना चाहिए और फेसिंग आपकी north east की ओर होनी चाहिए। आपके यहाँ जो वॉश बेसिन है वो वॉश बेसिन आपका north east वॉल पर ही आना चाहिए, ये आपका वॉश बेसिन होना चाहिए। मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि आप इस बाथरूम के अंदर, इस टॉयलेट के अंदर नहाने का सिस्टम बिल्कुल बंद करें और आप नहाने का सिस्टम यदि पॉसिबल हो तो north east के बाथरूम में करेंगे तो आपको रिजल्ट बेहतर मिलेंगे। आपके यहाँ स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं हैं तो वो काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। यदि ऐसा करना पॉसिबल ना हो तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो भी व्यक्ति इस बाथरूम का इस्तेमाल करता है, इस टॉयलेट का इस्तेमाल करता है, तो इस्तेमाल करने के बाद आपने यहाँ का फर्श बिल्कुल ड्राई करना है, यानी यूज़ करने के बाद वाइपर से इसका पानी सारा साफ़ करना है और फर्श के ऊपर गीले कपड़े नहीं छोड़ने हैं। यदि आप इन बातों का ध्यान रख लेते हैं, फर्श को सूखा कर लेते हैं, गीले कपड़े बाल्टी के अंदर रखते हैं, तो इसका प्रभाव काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। और इसी के साथ मैं आपको कहना चाहूँगा, यदि आप अपना नया बाथरूम बनाने जा रहे हैं या रेनोवेट करने जा रहे हैं तो इसके अंदर रेड कलर, पिंक कलर या पीच कलर का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें और यहाँ का फ्लोर लेवल रूम के फ्लोर लेवल के बराबर होना चाहिए। किसी भी कीमत पर यहाँ का फ्लोर लेवल नीचा नहीं होना चाहिए। इस प्रकार आप अपने इस फ्लैट के अंदर सेटअप सही करते हैं तो ये फ्लैट भी आपका काफ़ी हद तक सही हो जाएगा, क्योंकि फ्लैट में तोड़फोड़ करना आसान नहीं है। आप अपने फ्लैट के अंदर रहते हैं तो जो बातें मैंने आपको बताई है, जो remedies आपको बताई है, वो remedies आप अपने यहाँ पर करते हैं तो आपके फ्लैट के अंदर भी कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। आपके यहाँ भले ही कितनी भी नेगेटिविटी क्यों ना हो, जो बातें मैंने आपको बताई है, जैसे खिड़की ओपन करने के लिए बताया है, south north west की खिड़कियाँ और दरवाजे ओपन करने के लिए बताया, ऐसे ही जो southeast के भाग में खिड़कियाँ और दरवाजे लगे हैं, यदि आप इनको भी ओपन करते हैं, यानी एयर क्रॉसिंग कंप्लीट होती है, आर पार होती है, तो भी आपके फ्लैट के अंदर पॉजिटिव एनर्जी बढ़ जाती है, आपके घर के अंदर, आपके फ्लैट के अंदर खुशहाली बढ़ जाती है। तो ये छोटे-छोटे उपाय आप अपने यहाँ पर ज़रूर करें। आप अपने फ्लैट को रेनोवेट करने जा रहे हैं या नया फ्लैट परचेज करने जा रहे हैं, या आप अपने फ्लैट के अंदर रहते हैं और आपको परेशानी आ रही है, तो आप हमसे निसंकोच होकर अपने फ्लैट के बारे में वास्तु सलाह ले सकते हैं। आप भी अपनी किसी साइट के प्रति हमसे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे वीडियो भी बनवा सकते हैं, और आप अपने फ्लैट के या अपनी किसी भी साइट का लेआउट भेजकर सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे Vastu Shastra के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं।
हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने Vastushastra के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है और इस पुस्तक को उन्होंने प्रिंट कराकर समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ उठाया। आप भी हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 225 यानी सवा दो सौ से ज़्यादा वीडियो अपलोड की हुई है। आप परेशान हैं तो आप मेरी उन वीडियो को देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि bansal जी की बातें सही है और आप परेशान हैं तो आप अपने यहाँ पर इस प्रकार से बदलाव करके भरपूर लाभ उठा सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।